जै माता की नवरात्री के अंधिन दिवस माज सिध्धी दातरी की पूझा की जाती है माज सिध्धी दातरी की पूझा सिर्फ मनुसी ही नहीं बल्कि सोयं महादेव भी करते हैं क्या है इसके पीछे की पुराणिक और अध्यात्मिंग मानेता? जानने के लिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूले जिसे बहुत सारी रोज़क जानकारी भरी वीजियो आप तक ऐसे ही पहुंसती रहे आज की दिन मादा सिद्धिदात्री की पूजा होती है माद सिद्धिदात्री की पूजा के साथ सत नौरात्री का तहवार समापन की उर होता है लेकिन माद सिद्धिदात्री की पूजा सभी देवियों में विसेश इसलिए मानी जाती है क्योंकि माद सिद्धिदात्री के पास बहुत सारी सिद्धिया है भगवान शिव ने मा सिद्धिदात्री की करपा से ही आठ सिद्धियों को प्राप्त किया था इन सिद्धियों में अरिमा, महिमा, गरिमा, लगिमा, प्राप्ति, प्रकाम में इसित्व और वसित्व सामिल है इन्ही माता की वज़े से भगवान शिव को अर्द नारीश्वर नाम भी मिला है क्योंकि मा सिद्धिदात्री के कारण ही सिर्जी का आधा शरीर देवी का बना है हिमानचल का नंदा परवत इनका प्रिशिद इस्थल है मानेता है कि जिस प्रकार इस देवी की गरपास से भगवान शिव को आठ सिद्धियां प्राप्त हुई है ठीक उसी तरह इनकी उपासना करने वाले मनुस्यों को आठो सिद्धियां नव निधियां प्राप्त होती है बुद्धी और विवेक प्राप्त होता है अगर बात करें तो मा सिद्धिदात्री का रूप बहुत ही अद्बूत है कमल पर विराज मान चार बुजाओं वाली मा सिद्धिदात्री लाल साड़ी में विराजी थे इनके चारों हाथों में सुदर्शन चक्र, संक, गरा और कमल रहता है सिर पर उच्छा सा मुकोट है और चेहरे पर मंद मुस्कान है सिद्धी मात्रा की यही बहुत खुबसूरत सी पहचान है मासिद्धी दात्री जब देवताओं को सिद्धिया दे सकती है तो भला अपने भक्तों को क्यों रही इसलिए मा सिद्धी दात्री का नौरात्री की पूजन में सबसे अधिक महातो है घीका दीपक जलाने के साथ सथ मा सिद्धी दात्री को कमल का फूल अर्पित करना चाहिए इसके अलावा जो भी फल या भोजन मा को अर्पित करें वो लाल वस्तर में लपेट करें आज के दिन सिद्धी दात्री मा को प्रसंद करने के लिए नौ कन्याओं को भूजन कराज़ चाहिए और अपनी यथा अनुसार अपनी इस्थिती के अनुसार उन्हें कुछ ना कुछ उपहार सुरूब भेट सुरूब फल कपड़ी बरतन कुछ अन और मुद्राय दिनी चाहिए इससे मा सिद्धी दात्री भक्त जन पर प्रसंद होकर नौ दिवस की पूजा का संपूर्ण फल प्रदान करती है मा सिद्धी दात्री की कृपा आप सभी पर बनी रहे और ये नौराद आप सभी के लिए मंगल मैं हो अगर आपको ये वीजियो पसंद आई हो और मा सिद्धी दात्री की पौराडिक अध्यात्मिक महत्वता के बारे में रोचक जनकरी अच्छी लगी हो तो लोगों तक जरूर ये वीजियो साजा करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मिलते अगले नए वीजियो में